बढ़ते अंगली खबर की तरफ बात करेंगे श्रीकान त्यागी की गिरिफतारी की इस पर डिप्टिसियम ब्रजेश पाठक ने कहा है कि श्रीकान त्यागी पर अपकड़ी कारिवाई की जाएगी जो कानून के साथ खिलवार करेगा महिलाओं का अपमान करेगा उस पर सरकार एक्शन लेगी अपराधियों पर उचित कारवाई सरकार कर रही है डिप्टिसियम ब्रजेश पाठक बोले कि बुल्डोजर उन पर ही चलेगा जिनोंने अवैद संपत्ती और गलत निर्मार किया है पर उसमार कि मंतिर प्रजेश पाठक जी हमारे साथ है शरीकान के आगे गरफ्त में आ गए हैं कैसे जाच होगी उनकी इतिहास को कैसे कहाला जाएगा इस मामले में हमारी सरकार समयदन सीलता के साथ आगे बढ़ रही है हम किसी ऐसे अपराधी को जो कानून को डिश्टर की हैं कानून हाथ में लिए हैं उनके खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई करेंगे इस मामले में गिरफ्तारी हो चुकी है कानून के तहट कड़ी ले हैं जो महिलाओं की सुरच्छा है वो हमारे प्राथिमिक एजेंडे में सामील है किसी भी माता महन को कोई तिर्शी नेर्ज़स देखने पाई इसको हम सुनिश्चित करके रहेंगे यह भी काई रहे हैं दोज़ा तेरे से समाजवादी पार्टी के समय से ही श्रीकान त्या सरकार योगी जी के सरकार उत्तपरदेश में कानून का राज इस्टापित करेंगे जो बुल्डोजर चला है उसको लेकर के बहुत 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 कहा जा रहा है कि सरकार किसी को नहीं छोड़ रही है मेरा मानना है कि जो अवैद संपत्ति है जो गयर कानूनी ढंक से निर्म कि जाएगे हो श्रीकान त्यागी ही नहीं हर वो वेक्ति जो कानून के साथ खिलवाल कर रहा हो चाहिए किसी भी पार्टी का हो उस पर कड़ा एक्शन लिया जाएगा कैमरामेन मुन्ना के साथ अभी शेक पांडे भार समचार लखनौ